नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश चावला आपका दोस्त, आज आपके सामने लेकर आया हूँ, ट्राइपलाई प्रेशर कुकर, दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, सिृजन्परमुख निर्माता है प्रेशर कुकरों का, आज तक मैंने आपके सामने कई तरह के प्रेशर कुकरों को पेश किया like Almonium Pressure Cooker Hard Anodized Pressure Cooker Coloured Pressure Cooker Induction Pressure Cooker Structured Steal Pressure Cooker दोस्तों आज मैं उसी श्रंकला के अंदर आपके. सामने एक Neva Food St úr High Greenが cuantouger जिसमें खाना बनाना बहुत ही higienic रहते है उसका नाम होता है Try-Ply Pressure Cooker दोस्तों जैसे कि यह नाम से ही सावित हो रहा है Try-Ply यानि तीन लेयरों का मिशन होकर एक pressure cooker का निर्मान किया जाता है तो दोस्तों तीन जो metal हैं वो जानने बहुत जूरी है कि Try-Ply Pressure Cooker का मतलब क्या होता है तेखिए दोस्तों जो ट्राइप लाई होता है तिन लेयरों को मिलकर बनता है इनर स्रेनर स्ट्डेल उसके बाद आउटर में अलमोनियूँर और उसके बाद सबसे आउटर शीट है वो भी स्टेनर श्टील की होती है लेगिन तीनों में क्या फरक होता है जो अंदर की sheet होती है वो food graded होती है वो 304 grade से बनी होती है और उसके बाद उसके उपर एक layer चड़ाई जाती है जिसको की almonium sheet कहते है almonium का काम होता है ताप मान को बराबर रूप से फिला देना है उसके कारण क्या है कि खाना बॉड़ी पर चिपकता नहीं है और तेल कम लगता है और खाना बॉड़ी में पूरी तरह से ताप मान फैल जाता है उसके बाद आजाती है outer layer जो कि magnetic stainless steel होता है यानि कि induction पर गैस पर विर्कूल बराबर ताप मान लेके चलता है तो तीन सो चालिस ग्रेट का आउटर स्टेमने स्टील इनर जो है उसके बाद ऐल्मोनियम की शीट और उसके बाद जो है अंदर फ्रूट ग्रेडिट तीन सो चार की शीट तो दोस्तों मैं उमीद करता हूं आपको यह तीन चीज़ समझ में आई होगी मैं फिर भी आपको कुछ इसके दुवारा दिखाना और बताना चाहता हूं कुछ आप इसके ध्यान देंगे तो यह तीन लेयरों का मिश्रण है उपर जो लेयर है वह तीन सो चालीस है और स्टार सो तीस है उसके बीच में अल्मोनियम की शीट है और जो अंदर आप सर्फे बबादा लगती है वह भी स्टेल की होती है और जो प्रेशर कुटर के बाकी देगुन है वो तो आपको पता ही है यह देखिए इसमें पूरा बकायदा लिखा होता है ट्राइप प्रेशर कुकर तो ये बहुत ही यूनीक और भुत ही हाईजिनिक प्रESH prossER कुकर है मैं उम्मीद करता हूँ इसके अंदर जो लगने वाले बाकी के गुण है इसमें इस्तमाल होने वाली रबर गासकेट की जगा इसमें सिलिकॉन गासकेट का इस्तमाल किया जाता है और इसके अंदर जो safety वार लगता है दोस्तों वो भी मैं आपको बताओंगा बाकितों सिद्जन pressure cooker के सारे बुडों से आप अच्छी तरह से अबड़ भी हैं फिर भी मैं आपको बताना चाहूँगा जो इसमें safety वार लगता है वो भी lead free होता है यानि पूरा pressure cooker जो है पूरी लिटर और तीन लिटर का तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और ट्राइप लाइप प्रेशर कुकर के बारे में आपने सभी गुनों को जानने के शिष्टा की होगी इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवार झाल